नबश्कार दोस्तों आप सभी का एक फिर से बहुत-बहुत स्वागत है और दोस्तों यहां पर आप हमारे सामने देख रहे हैं ओपो की तरफ से आने वाले A11K मॉडल को और दूसरे हाथ में रहता है टेक्नो की तरफ से आने वाला कैम-on 15 प्रो तो यह दोनों ही दिगज मॉ जाता है 5000 के आसपास देखने को मिलेगा लेकिन यह बहुत ससते में आपको मिल जाता है लेकिन कंपारिजण की आखिल वज Э سर्थ क्रोवगवन थे दीक्बॉर प्रोसेसर को देखने को मिले हैं तो यहां पर बताते है कि कौनसे फुन यहां पर खास होने वाला है और यह तो दोस्तों यहां पर आप अपारे सामने देख रहे हैं ओपो की तरफ से आने वाला A11K और दूसरी तरफ रहता है टेक्नो की तरफ से आने वाला Camon 15 Pro सबसे पहले बॉक्स की पैकिंग की बात करते हैं तो यहां पर OPPO की जो ट्रडिशनल पैकिंग आ रहे थी उसे थोड़ी सी हाटकर पैकिंग देखने को मिली है आप देख सकते हैं कि अच्छी कासी डिजाइन वगरा बनी हुई है बैक पर आपको बहुत सारी डिटेल देखने को मिलती है एक बात करते हैं तो यहां पर आपको एक दों कॉम्पाक्ट सब्सक्राइब बनाते हैं यह लोग तो यहां पर भी आपको साइड में बहुत सारी डिटेल दे रखिए जैसे कि 48 मेगा पिक्सल के क्वाट क्यामरा रहते हैं यहां पर अल्ट्रा नाइट लेंस दे 76 इंचेस की यहां पर डिस्प्ले आपको दे रखिए होती है तो यहां पर इतनी सारी डिटेल दे रखिए तो फटा फट बॉक्स को ओपन करते हैं बाकि आगर आपने इनकी अन्बॉक्सिंग ना देखी हो तो उसको जाकर आप एक बार जरूर देख लिजेगा क्योंकि बह तो यहां पर एक छोड़ी से में जेक्टर पिन रहती है बाकी अचार डालने के लिए कुछ पेपर वर्क मिलता है तो आप इसका अचार बनाएए बढ़ी आसा और यहां पर आपको कवर देखने को मिलता है जिसकी क्वालिटी आपकी अच्छी रहेगी ओवरल मुझे कवर पसंद नहीं आते हैं बट ठीक है कि वाई बॉक्स के साथ मिलता है ज्यादा क्या उमीद करें जाए समय के साथ पीला पड़ जाएगा यह भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा लेकिन उससे पहले यहां पर देख लेते हैं इसमें क्या मिलता है तो सेम चीज रहती है पेपर वर्क मिला है साथ में अचार डालने के लिए पेपर वर्क है और यह रहता है आपका केस कवर और जो की वाइट कले में रहता है थोड़ी सी डिजाइन दे रखी है अगर आप कॉंपारिजन कराएंगे तो मुझे फिर टेक्नो का केस कवर ज्यादा अच्छा लगा है और डिजाइन दे रखी है लेकिन समय के साथ सत यह भी पीला पड़ेगा तो कोई भी फोन खरीद दिये तो यहां पर आपको केस कवर तो मिली जाना है और ऐसे में फोन को निकाल का साइड में रखेंगे क्योंकि पहले बात करेंगे एससरी के बारे में इनकी अन्बॉक्सि चार्जर को बाहर दोनों में ही और आपको यह वाइट कलर के चार्जर दे रखें जो कि ओवराल वेट की बात करूं तो यहां पर लगबग एकुल है बहुत मतलब लाइट वेट से रहते हैं यह चार्जर ओपो की तरफ से देखा जाए तो फाइब वोल्ट टू एंपियर क चार्जर देखने को मिलती है जबकि टेक्नो में आपकी 5 वोल्ट एंपियर यानि की लगबग लगबग दोनों ही बराबर है तो एक चीज़ तो क्लियर हो गई है कि स्टेंडर्ट चार्जर यहां पर आपको देखने को मिला है केबल को निकालते हैं देखने कभी केबल कहां पर स्टेंड करती है तो भाई साब दोनों में ही आपको माइक्रोइस्बी दे रखी है मतलब सब कुछ फोन में दो बट के नाम पर आप माइक्रोइस्बी देदो टाइप सी गयाप कर दो यही आज कल चल रहा है लेकिन कहीं न कहीं सोचना चाहिए बही सेलफी कैमरा पॉप सी यहां पर मैं उमीद कर सकता था जो कि देखने को नहीं मिली है तो फिलाल समान को साइट करते हैं फोन के बारे में डिटेल से बात करेंगे अब इसके बाद तो दोस्तों यहां पर आप हमारे सामने देख रहे हैं ओपो 11K को और दूसरी तरफ रहता है टेक्नो की तरफ से 53 इंचेस का IPS पैनल देखने को मिलता है जो कि आपका फुल HD प्लस के रेजिलूशन के साथ आएगा तो एक बड़ा अंतर यह रहता है आपके लिए कि डिस्प्ले के साइस के साथ साथ यहां पर quality में भी अंतर है वहीं एक चीज़ आप और गौर कर पा रहे होंगे कि यहां पर selfie camera missing रहता है टेकनो में जो कि आपका pop-up में दे रखा है होता है उपर की तरफ जो कि आपका 32 MP कर रहेगा वहीं 11K में आपको 5 MP का selfie camera दे रखा होता है जो कि आपकी water drop notch होती है उपर की तरफ दोनों में speaker grill दे रखी होती है आप देख सकते हैं वहीं साइज में आपको एक यहां पर दूसी तरफ आपको यहां पर दोनों में ही एक तरीके से dedicated sim slot देखने को मिल जाता है और upper section की बात करें जाए तो यहां पर दो देखा जाए तो neat and clean रहते हैं लेकिन techno में आपको जो है उपर की तरह pop-up दे रखा होता है जैसा कि मैंने बताया था कि 32 MP का selfie camera होता है नीचे की तरफ रुक करें तो यहां पर काफी ज़्यदा similarity रहेगी क्योंकि दोनों में ही speaker grill होती है एक चोटा सा audio jack, mic और micro USB port दे रखा होता है तो यह चीज़ यहां पर थोड़ी सी common रहती है लेकिन आप बात करते हैं जाकर एक बार इनके back panel के बारे तो जमीन आसमान का अं जबकि टेक्नो में quad camera setup दे रखा होता है तो आप देख सकते है look wise भी बहुत ज्यादा अंतर है तो हो सकता है टेक्नो यहां पर थोड़ा सा आपको attractive लग रहा हो लेकिन oppo भी blue color में कमाल का लगता है सबसे पहले बात करते हैं बीच में आपको ब्रेंडिंग देखने को मिल ज देखने को मिलते हैं तो यहां पर टेक्नो की तरफ से आपको देखने को मिलते हैं 48 प्लस 5 प्लस 5 मेगा पिक्सल के camera और साथ में एक AI camera आपको अलग से मिलता है तो यह सारी चीज़ें यहां पर detail में रहती है और battery की बात करे जाए तो यहां पर थोड़ी सी similarity एक तरीके से र charging capacity में भी कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है लेकिन overall camera में तो एक जमीन आसमान का अंतर है यह चीज़ यहां पर हम लोगों को देखनी होगी आप चलते हैं बात करते हैं जाकर सेटिंग में और चलते हैं एक बार इनके about phone सेक्शन में देखते हैं कि क्या-क्या मिल जाता है तो about phone में यहां पर टेक्शन का बैतरी ने की एक जिए सारी चीज़ें मिल जाती हैं लेकिन आप उपो में देख सकते हैं कि यहां पर आपको सब चीज़ें अलग अलग तरीके से दे रखें यहां पर UI की बात करते हैं तो Color OS वर्जन 6 पर काम करता है आपका OPPO जबकि टेक् यहां पर थोड़ा सा माइन रखेंगा हो सकता है OPPO में आपको आगे आने वाले समय में अपग्रेट देखने को मिल जाए लेकिन अगर आप प्रोसेसर पर नरजर डालेंगे तो यहां पर हो जाती है क्योंकि दोनों में ही आपको Helio के P35 प्रोसेसर देखने को मिलते हैं हाल और कहीं ऐसा भी नहीं कहेंगे कि बिल्कुल गेमिंग ही ना कर पाएं लेकिन 2GB RAM के साथ OPPO में गेमिंग करना थोड़ा सा मुश्किल तो हो गई होगा लेकिन 6GB RAM की वजए से थोड़ा सा आपको अतनी दिक्कत ना हो लेकिन फिर भी मैं यह कहूंगा कि प्रोसेसर यहां प लिख करते हैं रहती है तो ऐसे नार्मल मोड पर पहले हो तो अब हमरा है और आई क्या मोड बोला जाता है आप देख सकते हैं यह आपके पिक्चर सेंपल रहते हैं तो अंदर देखने की शुरुआत करें तो आप देख सकते हैं कि यहां पर ओपो अच्छी पर्फॉर्मस देता हुआ दिखाई देगा साथ ही साथ टेक्नो में भी अच्छी पर्फॉर्मस दिखाई दे रही है लेकिन एक चीज जो मैं यहां पर कहना चाहूंगा वह यह है कि बहुत हद तक सिमिलर यहां पर आपके रहते हैं तो इस चीज को आप देख सकते हैं कि यहां पर इमेजस में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं आए है लेकिन इमेजस में अंतर आना आप शूरू होगा क्योंकि यहां पर ओपो में आपको लिमिटेड ऑप्शन है लेकिन 48 मेगा पिक्सल का ओप्शन आप देख सकते हैं कि एक अंतर आपको साफ दिखने को मिल जाएगा वाइट कलर का यहां पर फूल देखिए आप और यहां पर देखिए काफी बड़ा अंतर आपको जूमिंग क्वालटी में देखने को मिला है तो यह चीज आपको थोड़ी सी दिमाग में रखनी होगी कि देख सकते हैं पॉपप सेलफी केमरा रहता है फटाफट एक फोटो को क्लिक करते हैं दोनों से फिर बताता हूं कि कैसा रहेगा तो भाई यह रहता है यहां पर सेलफी क्यामरे की इमेजेस और यहां पर आपको एक हलका सांतर देखने को मिल गया है जो की माइने रखेगा यहां पर और यहां पर चाहे बात हो जुमिंग क्वालिटी की चाहे कलर कॉंट्रास की तो आप देख सकते हैं कि यहां पर काफी ज़्यादा डिफरेंस हैं हो सकता है यहां पर आपको थोड़ा सा जाधा पसंद आए लेकिन आप कमेंट करके मुझे पताईए कि आपको कौन पिक्सल का सेंसर है तो ऐसे में आप 32 मेंगा पिक्सल को भी अगर ट्राइब करके देखते हैं तो यह रहा इसका पिक्चर सेंपल और आप देखेंगे कि इसके मामले में कहीं न कहीं शापनेस और भी जादा बढ़ जाती है आप और जूमिंग क्वालिटी भी बढ़ा देत है जूमिंग क्वालिटी अगर हम चेक कराएं तो आप देख सकते हैं कि काफी ज़्यादा रहती है अगर आप बालों को देखेंगे तो ऐसे में आपको एक चीज क्लियर होके दिखाई देगी टेक्नो में जबकि ओपो में चीज नहीं आपाती है सेंसर की वज़े से तो यह पर इस चीज को आप गौर करके देख सकते हैं तो यह इसके बेसिक से कैमरा सेंपल रहे अभी आगे जाकर भी इनके कैमरा संपल देखेंगे फिर बात करेंगे उनके बार में लेकिन अभी चलते हैं हम लोग फटा-फट एक बार इनके फिंगर्पिंट स्कैनर को टेस्ट कर बात करते हैं तो जैसे आप आउन कराकर अपनी तरफ लाते हैं ओपो की पर्फॉर्मेंस यहां पर अगेन मुझे थोड़ी से ठीक लगी है एक बार फिर से ट्राइक कराते हैं तो ओपो थोड़ा सा मुझे असा लगता है जल्दी रियक्ट कर रहा है आप भी बताइए कमें आपके लिए बहतरीन कौन सा रहेगा कर रहेगा तो यहां पर आपने अभी इनके कुछ पिक्चर सेंपल्स देखेंगे, काफी ज़्यादा कंफ्यूजिंग सुच्विशन आ जाती है, जब कि कैमरा सेंसर में एक बहुत बड़ा अंतर है, इसके बावजूद भी आपने देखा होगा, कि दोनों कैमरा आपस में अच्छा कासा एक दूसरे को कॉम्टीशन दे रहे हैं, कहीं ने कहीं सेंसर और प्राइस का यहां पर एफेक्ट आ जाता है, जिससे की कैमरा किसका अच्छा है, यह आप समझी गयोंगे, तो फटा-फटा आभी मुझे कमेंट करके बताईए कि कैमरा किसका आपको ज़्यादा मजदार वर्क करता है, लेकिन कहीं न कहीं यहां पर जो वैरिंट रहता है, वो काफी ज़दा लोव वैरिंट रहते हैं, ऐसे में कहीं न कहीं गेमिंग थोड़ी सी इसमें मुश्किल हो जाती है, यहां पर दोनों में ही इंप्रूब्मेंट हो सकते थी, लेकिन फिलाल ऐसा कुछ द वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक करेगा चनल को सब्सक्राइब करेगा फिर मिलते हैं आपको कुछ बहात्रीन गैजेट के साथ तब तक के लिए हमें एचाज़त दीजें नमस्कार दोस्तों जै हिंद बंदे मातरम इस सब्सक्राइब है है है